भारत की एक तिहाई अबादी शहरिक शित्रों में बसी है लगभग 38,000 जोकी बस्तियों में 6,40,000,000 लोग रहते हैं जोग्यों में रहने वाले ध्यारी मजदूर, कोठियों में काम करने वाले रिक्षाचालक, खोमचे वाले आदी होते हैं जो शारीरी क्ष्रम से किसी तरह अपने परिवार का भरोण पोशन करते हैं, जीने की इसी ललाई में बच्पन अपनी पहचान खो देता है खेलने और पढ़ने की उम्र में ये छोटे-छोटे बच्चे, कूला बीनने और दुकानों पर काम करने को मजबूर हो जाते हैं गरीबी के कारण लाखों मासूम बच्चे शिक्षा से बन्चित रह जाते हैं, जीने का हक हो बैठते हैं ऐसे ही बच्चों को अंधकार से निकालने और उन्हें शिक्षा के जरिये उचाईयों तक पहुचाने के लिए गेल इंडिया और आरो फाउंडिशन द्वारा पढ़ो और बढ़ो कारिक्रम के शुरुवात की गई इस कारिक्रम के द्वारा उन बच्चों को अंधकार से निकाल कर उमीद की एक नई रहा पर ले जाया जा रहा है प्रशिक्षण के इंदर पर बच्चों को हिंदी, अंग्रेजी और गनित विशे की प्रारंभिक जानकारी दी जाती है जिससे बच्चों का आधार मस्बूत हो सके अनवचारिक शिक्षा के साथ ही स्कूल जाने वाले बच्चों का शेक्षिक स्तर उपर उठाने के लिए रेमिडियल कक्षाएं भी चलाई जाती है बच्चों के रहनसें तथा सीखने की ख्षमता के नुसार बच्चों के शेक्षिक स्तर को उपर उठाने के लिए खास पाठे क्रम बनाए गए हैं पढ़ो और बढ़ो दिल्ली NCR की लगबख सौ जोगी बस्तियों में 250 किंद्रों के माध्यम से संचालित किया जा रहा है जहां से हर साल 10,000 गरीब और शेक्षा से बन्चित बच्चों को शेक्षा की मुख्यधारा से जोड़ने तथा उनके भविशे को उज्वल बनाने के लिए प्रयास किया जा रहा है विभिन सरकारी स्कूलों में इन बच्चों का दाखिला करवाया जाता है और उन्हें आगे पढ़ाय की ओर अगरसर किया जाता है गरीबी के कारण माता पिता बच्चों को काम पर भीजने को मजबूर होते हैं ऐसे ही घरों में आई के स्त्रोथ बढ़ाने और उन्हें रोजगार दिलाने के लिए महीला सशक्ति करण हेतू गरिमा नाम से निश्वल्क वोकेशनल ट्रेनिंग कारेकरम भी चलाया जा रहा है इसमें पढ़ों और बढ़ों के लाभारतियों की माताओं और बहनों के सामाजे तथा आर्थिक विकास के लिए सिलाई गढ़ाई, ब्यूटी कल्चर, हस्त शिल्प, फूड मेकिंग, त्यादी कोर्स सिखाई जाते हैं गेल गरीमा से जुड़कर हर साल लगभग 3200 महिलाएं अपने बल्बूते पर अपना घर चलाने में सक्षम हो रही हैं गरीमा केंदर से प्रसिक्षण प्राप्त करने के बाद महिलाओं को रोजगार से जुड़ा जाता है आज पड़ो और बढ़ो वा गरीमा जैसे महत्वा कांशी कारिक्रम समाज के दबे, कुछले और निर्बल वर्ग के भविश्य को सुरक्षित करने में और उनके जीवनस्तर को बहतर बनाने में महत्वपून भूमिका निभा रहे हैं अंधकार में खोई जीवन को रोश्नी की किरन मिल गई इस किरन की चमक से हर मायूस कली खिल गई तूट गई वो बेडियां जो समाज ने हम पर लगाई थी थस मुस्कुराट को छुपाए ना जाने हमने कितनी सदियां बिताई थी आसों की बारिश में भीगा सा रहा ये मन मजबूरी और मायूसी की धूप में जोलस रहा था ये तन कब कपी से उपती थी देखकर जीवन में ये गहरी काली राथ हर मौसम बदल गया तुम ने जो हसका थामा हमारा हाथ सोई हुई उम्मीदे जाग उठी हमारी जिन्दगी कुछ इस तरह तेज रफ्तार संग भाग उठी बुलंद हो गए हौसले हमारे ठोकर खाकर उठे हैं आज हम आपके सहारे